सो जय हिंद cadets, welcome to Bhaav Vibhoor channel. आज ही R Gupta का question paper solved है, उसको पूरे को डिस्कस करेंगे हम। आप पुराने question papers आपने अगर एक आधा देखा होगा तो आपको पता चलेगा कि कितने सारे questions same to same copy paste होते हैं। शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, what is the rank of D G N C C? जो डायरेक्टर जनरल ncc होते हैं उनकी रैंक होती है लेफ्टिनेंट जनरल। प्रेजेंट में कौन है? प्रेजेंट में है Lieutenant General Tarun Kumar Aich. Next देखो, what is the rank of D G N C C और director general of NCC directorate? जो ncc डायरेक्टरेट का हेड होगा उसकी रैंक पूछी हुई है, उसकी रैंक होती है ब्रिगेडियर होगी या उसकी इक्विवेलेंट होती है, ठीक है। Next, how many directorates are there in NCC? 17 directorates. NCC के फ्लैग में पढ़ाया था, याद है। Next, what is, what are the rank of S W and S D A N Os? जो एसोसिएट ncc ऑफिसर्स होते हैं उनकी रैंक क्या होती है? लेफ्टिनेंट होगी, कैप्टन होगी या मेजर होगी। What are the ranks of J D and J W of N Os? इनकी रैंक होती है third officer, second officer, first officer and chief officer. Alright, next देखो, name the social service and community development activities. NCC के अंदर क्या क्या एक्टिविटी करते हैं हम बेसिकली ये पूछ रहे हैं। ट्री प्लांटेशन हो गया है ना, ब्लड डोनेशन कैंप होते हैं, old age homes, adult education, community work, disaster relief, AIDS and cancer awareness programmes, जो भी किए होंगे आपने इसमें लिख सकते हैं आप लोग, ठीक है। नेक्स्ट देखो, what are the fundamentals of national unity. National unity, राष्ट्रीय एकता की फंडामेंटल पूछ रहे हैं आपसे। ये होते हैं लैंग्वेज, कास्ट, एजुकेशन, कम्युनलिज्म या रीजनलिज्म। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो यहाँ पे, what are the aims of national integration camp. National integration वाले चैप्टर में बहुत बढ़िया से बताई हुई है सारी चीज़ें। उनका एम क्या है नेशनल इंटीग्रेशन का? यूथ के बीच में, अ, कल्चरल हेरिटेज के प्रति अवेयरनेस पैदा करना, ठीक है, वेरियस कल्चर, रिलीजन या ज्योग्राफिक एनवायरनमेंट को वो जान सकें, एक दूसरे के साथ में कोऑपरेट और हारमोनी से काम कर सकें एंड एक दूसरे की पर्सनल ग्रोथ में कैडेट्स की हेल्प करता है। ऑलराइट, नेक्स्ट देखो, what the major Indian religions. धर्म कौन से है भारत में? Hinduism, Muslim, Christian, Sikh, Buddhism and Jainism. Alright, what is the importance of national unity? Same वही क्वेश्चन ऊपर वाला रिपीट करके अलग लैंग्वेज में पूछ दिया है। नेशनल यूनिटी या नेशनल इंटीग्रेशन के फ़ायदे पूछते हैं तो इसमें मोस्टली सेम सेम आंसर ही दिया जाता है। नेशनल यूनिटी सोशल वेलबींग के लिए, कंट्री में पीस और हार्मनी क्रिएट करने के लिए। इसमें नेशनल इंटीग्रेशन वाला मेरे एक अलग वीडियो उसको देख लेना, उसमें बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है। ऑलराइट, अगला देखो, what are the geographical factors which influence defence of India.
ऐसे जियोग्राफिक फैक्टर बताओ जिसकी वजह से India का जो डिफेंस है इन्फ्लुएंस होता है। देखो उसमें नॉर्थ साइड ऊपर की तरफ हिमालयन, हिमालय रीजन हो गया हमारा, हाइट पे काफ़ी वहाँ पे बैटल में प्रॉब्लम होती है। डेजर्ट एरिया हो गए वेस्टर्न बॉर्डर्स पे, गुजरात और राजस्थान वाला area, Arabian Sea west coast पानी वाला एरिया जो हो गया, साउथ इंडियन ओशन है, Bay of Bengal in the east है, प्लेन्स ऑफ पंजाब, ये जोग्राफिकल लोकेशन है डिफेंस के लिए, ठीक है। Name the following, one word में पूछा हुआ है ये। नाइटिंगेल ऑफ India किसको बोलते हैं? Sarojini Naidu. First home minister of India ये है Lal Bahadur Shastri. First Indian astronaut ये है squadron leader Rakesh Sharma. First Indian who swam across English Channel ये है Mihir Sen. First field marshal of Indian army ये है Sam Manekshaw, field marshal Sam Manekshaw. Next question, how many parts does a word of command consist? कितने पार्ट होते हैं? ड्रिल वाली वीडियो में बताया था, याद है? टू, क्वेश्चनरी एंड एग्जीक्यूटिव। अगला देखो, ये ड्रिल वाली वीडियो में ये भी बता रखा था कि इसमें पूरा टेबल बना के दिया था मैंने, पेस, डिस्टेंस और हॉल्ट का, है ना। अब write the pace in minute, pace माने होते हैं कदम, कितने कदम रखते हैं हम। स्लो मार्च में सत्तर एक मिनट के अंदर, क्विक मार्च में एक सौ बीस कदम रख देते हैं, क्विक और डबल मार्च में एक सौ अस्सी। What are the aim of drill? पुरानी वीडियो देखी होंगी, you are able to answer these questions, ठीक है। ड्रिल के एम क्या है? कैडेट के अंदर discipline इनकलकेट करना, उसकी बियरिंग स्मार्टनेस, अपीयरेंस को इंक्रीज करना, उसका टर्न आउट इंक्रीज करना, उसके अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस को बढ़ाना, ठीक है, उसके अंदर ओबीडियंस की भावना को इनकलकेट करना ताकि वो एकदम से कमांड देने पे ऑर्डर्स फॉलो कर सके। Next question, what are the factors which led to the growth of Indian nationalism? पूछ रहे हैं आपसे कि इंसान के अंदर राष्ट्रीय एकता की भावना को कैसे बढ़ाया जा सकता है या जगाने के तरीके, ठीक है। फैक्टर्स देखो, religions, social and cultural renaissance, इनके बारे में जाग, रेनिसांस होता है जागर, जागरूक करना कि कितना रिच हेरिटेज है हमारा, उसके बारे में बताना, ठीक है। Western influence of western education and literature, उसके मतलब प्रभाव को कम करना, ठीक है। और मॉडर्न ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन का इंक्रीमेंट या इंडियन प्रेस और लिटरेचर के थ्रू, ऑल राइट। इससे मतलब नेशनलिज्म की भावना को प्रमोट कैसे कैसे कर सकते हैं वो पूछ रहे हैं। Fill in the blanks. Next question देखो, इन विश्राम position left foot is taken, कितने ऊपर लेके जाते हैं उसको? छः इंच हाइट पे, ठीक है। अगला देखो, rank is a straight line form, straight line formed by the few person standing side by side. The strength of guard of honour for president is 150 कैडेट होते हैं प्रेसिडेंट के गार्ड में, और प्रेसिडेंट को कौन सा सैल्यूट दिया जाता है? राष्ट्रीय सैल्यूट। और जो वीआईपी वगैरह होते हैं सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पर्सन, इनको दिया जाता है जनरल सैल्यूट। ये दे, अगला क्वेश्चन यही पूछ रहे हैं, general salute is given to rank major general या उसके अबव को, ठीक है।
और जो बाकी लोग होते हैं, मतलब इन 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 रैंक से नीचे वाले लोग हो गए जो, उनको हम देते हैं आ, सलामी शस्त्र, ठीक है। The number of persons detailed in guard mounting in quarter guard, quarter guard जो हम लोग करते हैं कितने होते हैं, दो प्लस सिक्स, आठ लोग होते हैं टोटल, ठीक है। Next question, what points must be kept in mind with assembling of rifle point two two. अच्छा ठीक है, इसमें मैं बताता हूँ, कोई भी राइफल हुई तो जब आप उसको ओपन करते हो ना, तो जैसे सपोज करो आपने part one two and three open किया, ये खोलने का तरीका। अब जब उसको वापस से असेंबल करोगे तो सबसे पीछे वाला पार्ट रिवर्स ऑर्डर में होता है, मतलब पहले थ्री पार्ट लगेगा, फिर टू वाला पार्ट, फिर वन वाला पार्ट, ये हो गया। इसमें यही बोल रहे हैं सेफ्टी कैच का ध्यान रखना होता है, उसमें जो बोल्ट ऑफ राइफल होता है उसको टाइटली वो करना होता है, राइफल को बिल्कुल अच्छे से होल्ड करना होता है आपने, ठीक है ना, ये सारा लिख देना आप। डिफाइन द टर्म्स, <clears throat> कुछ टेक्निकल टर्म्स पूछी हैं इसमें, इन्हें डिफाइन करते हैं। ट्रेजेक्ट्री, ट्रेजेक्ट्री क्या होता है, एक पैराबोलिक पाथ। सपोज करो आप और आपका दोस्त एक छोटी सी बॉल से कैच कैच खेल रहे हैं, तो जब आप अपने दोस्त को बॉल फेंकोगे तो वो एक सर्कुलर सा पाथ कवर करके जाएगी ना, उसको बोलते हैं पैराबोलिक पाथ। क्लियर हो गया। तो जो वो पाथ होता है उसको बुलेट भी तो ऐसी जाएगी, मतलब बुलेट काफ़ी फास्ट जाती है, इसलिए आपको लगता है स्ट्रेट जा रही है, नहीं नहीं ऐसा नहीं होता, उसमें ग्रेविटी का फोर्स लग रहा होता है, तो वो उस बॉल की ही तरह हल्का सा कर्व पाथ ट्रेस करती है, उसको बोलते हैं ट्रेजेक्टरी, पैराबोलिक पाथ, ठीक है। लाइन ऑफ साइट क्या होता है, जैसे आप खड़े हो और आप किसी ऑब्जेक्ट को देख रहे हो, जैसे इस समय आप अपनी फ़ोन को देख रहे हो, है ना, तो आपकी लाइन से एक इमेजिनरी रे पड़ रही है जो बिल्कुल यहीं पे पड़ रही है। सपोज करो आप राइफल लेके टारगेट को देख रहे हैं, तो आपकी आंख से बिल्कुल एक स्ट्रेट लाइन जो बिल्कुल टारगेट पे जा रही है नज़र, उसको बोलते हैं लाइन ऑफ साइट। क्लियर। एंड देखो लाइन ऑफ साइट हो गई स्ट्रेट लाइन और ट्रेजेक्टरी हो गया पैराबोलिक पाथ। तो जब पैराबोलिक पाथ है और जो बिल्कुल स्ट्रेट लाइन है, स्ट्रेट लाइन मैंने जिस अपने टारगेट को देखा वो, और मैंने राइफल बुलेट से फायर करी तो वो हल्का सा कर्व लेके जाएगी जैसा मैंने बताया है ना, तो उन दोनों के बीच का एक कुछ एंगल बनेगा, छोटा सा एंगल होता है एक दो डिग्री का, उसको बोलते हैं हम एंगल ऑफ डिसेंट। क्लियर। अगला पॉइंट देखो, इसमें बोल रहे हैं first catch, the point where bullet hit the target, target पे लगेगी जहाँ पे, उसको बोलते हैं फर्स्ट कैच। और फर्स्ट गेज क्या बोलेंगे, टारगेट में अटक अटकती नहीं राइफल, टारगेट से निकल जाती है पीछे, जहाँ पे ग्राउंड पे गिरेगी सबसे पहले जाके, उसको बोलते हैं फर्स्ट गेज। आई होप ये क्लियर हो गए होंगे। नेक्स्ट देखो, एक्सपेंड द फॉलोइंग, इनकी फुल फॉर्म पूछ रहे हैं बेसिकली, सिंपल सिंपल याद कर लेना। M P I mean point of impact, S M C Sten machine carbine, L M G light machine gun, S L R self loading rifle, D P drill practice. Alright, next question देखो, what is group shooting, what are the methods for finding M P I mean point of impact. Group shooting होता है कि जैसे आपका टारगेट हुआ ना, उसमें आपको क्या होता है, किसी भी सर्कल में किसी भी जगह पे टारगेट पे मारो, लेकिन एक ही मतलब बिल्कुल बिल्कुल पास पास में को मारना होता है, पांच राइफल एक साथ डट डट मारनी होती है ऐसे ना कंटिन्यूसली, तो उसमें जो आप सर्कल बनाते हो वो होगा। And mean point of impact क्या हो गया, सपोज करो मेरा कोई एनिमी खड़ा हो रखा है या टारगेट है सामने पे, है ना, और उसको तो, तो आ, मैंने क्या किया, तीन गोलियाँ उसके लेफ्ट साइड में मार दी, मतलब शोल्डर में तीन गोली मार दी, एक गोली पेट में मार दी, एक गोली पैर में मार दी। तो सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट कहाँ हुआ होगा? शोल्डर वाले एरिया में, जहाँ तीन गोली लगातार पड़ी है। जहाँ पे सबसे ज़्यादा गोलियाँ, जब पाँच की पाँच गोलियाँ एक ही जगह मार दी, तो वो सबसे ज़्यादा मीन पॉइंट इम्पैक्ट हो जाएगा, इम्पैक्ट वहाँ पे सबसे ज़्यादा पड़ रहा है। क्लियर हो रहा है दिमाग में? नेक्स्ट देखते हैं, fill in the blanks. All right, fill in the blanks बहुत पूछते हैं। The discriminatory feeling of an individual against other on the basis of caste, religion, इसको क्या बोलते हैं? कम्युनलिज्म। आपके अंदर एक डिस्क्रिमिनेशन की भावना है लोगों की कास्ट और रिलीजन को लेके, तो आपके अंदर कम्युनलिज्म है, कम्युनलिज्म की भावना है, सांप्रदायिकता बेसिकली, है ना। Quit India movement launched on कब हुआ था? July fourteen nineteen forty two. Army day celebrated on fifteen January, recently मनाया अभी अभी। हाईएस्ट मिलिट्री ऑनर सबको पता है, परमवीर चक्र। सबसे पहले किसे मिला था? कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ, मैं बता देता हूँ, मेजर सोमनाथ शर्मा। और किसी का याद हो आपको वो लिख देना, ठीक है। हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड ये है अपना भारत रत्न, ठीक है। Dash is called as land of five rivers, Punjab river से बना है इसलिए उसका नाम पंजाब इसीलिए पड़ा है। Arabian Sea is along dash coast of India, western coast की साइड में है अरेबियन सी, ठीक है। वेस्टर्न कोस्ट कौन सा हो गया? केरल वाला, ये इस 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 तरफ का केरल साइड का वेस्टर्न कोस्ट, लक्षद्वीप है जिस साइड, मैप देखना एक बार। उम्म, अगला देखो, dash is awarded by outstanding contribution of promotion of adult literacy, ये किसके दिया गया है? नेहरू लिटरेसी अवार्ड दिया जाता है जो बहुत एडल्ट uh, मतलब एजुकेशन प्रमोट करता है उस किसी को। काजीरंगा नेशनल पार्क कहाँ पे? असम के अंदर। NCC song was written by, ये सुदर्शन फाकिर द्वारा लिखा गया है। यहाँ पे देखो लिखा हुआ है सर मुगदयाल। सर मुगदयाल ने क्या लिखा, कौन सा सॉन्ग लिखा था? सबसे पहले जो ncc में गाते थे, आ, हम सब भारतीय तो अभी गाना शुरू किया, इससे पहले हम गाते थे कदम मिला के चल, तो वो इन्होंने लिखा है। इसमें गलत मत करना, अभी का आंसर है सुदर्शन फाकिर। ऑल राइट, नेक्स्ट देखो, what are the materials use for cleaning point two two rifle, क्या क्या यूज होता है? Pull through, wire gauze, oil, flannel, flannel for cleaning. अच्छा, ये जो चिंदी होती है इसका साइज याद कर लेना, जो मतलब सूखी चिंदी से अगर साफ करेंगे तो फोर इंटू टू इंच, ये जो ऊपर दो डैश है इनको इंच पढ़ते हैं, बहुत बार बता चुका हूँ, ठीक है। ऑयलिंग के लिए ऑयली कर देंगे तो हैवी हो जाते हैं ना कपड़ा, तो उसमें थोड़ी इससे छोटी होंगे तो फोर इंच बाय क्या लिखा है, वन एंड हाफ इंच, ठीक है। नेक्स्ट देखो, what are what parts of rifle are stripped and cleaned. अच्छा, मोस्टली क्या क्या पार्ट उसके राइफल क्लीन किए जाते हैं ये पूछ रहे हैं आपसे। बैरल क्लीन करते हैं, बोल्ट, बेनट, वेपन वाली वीडियो बनाई है, उसमें देख लेना ये क्या क्या चीज़ कहाँ कहाँ है, मैंने पूरा अच्छे से बता रखा है। चैम्बर मैगजीन, ठीक है। फिल इन द ब्लैंक्स, फिर से फिल इन द ब्लैंक्स पूछ रहे हैं यहाँ पे हमारे। ऑल राइट, देखते हैं देखते हैं। Seven point six M M rifle can fire effectively up to तीन सौ यार्ड तक फायर कर सकती है। The basic weapon of infantry soldier अभी के लिए है five point six five M M rifle. The magazine capacity of seven point six two M M S L R, इसकी मैंने अलग से वीडियो बनाई थी इसीलिए। कितनी गोली पड़ सकती है seven point six two S L R में? बीस गोली पड़ सकती है। और म्यूजिल वेलोसिटी क्या होती है? दो हज़ार सात सौ है, ये सत्ताईस गलत लिखा है यहाँ पे, ठीक है, दो हज़ार सात सौ फीट पर सेकेंड, ठीक है। अगला देखो <clears throat> एल एम जी के बारे में पूछ रहे हैं आपसे, फिर से वेपन का क्वेश्चन। वेपन के बहुत क्वेश्चन पूछते हैं तो बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं, करवाए हुए हैं, इनको एक बार चेक कर लेना आप लोग। The weight of L M G with bipod कितना वजन होता है? Nine point two K G. Bipod मतलब क्या होता है? देखो ये साढ़े नौ, लगभग साढ़े नौ किलो की राइफल है, तो इसको हाथ में लेके तो नहीं घूमेंगे। तो एक तो ट्राईपोड हुआ, तीन टांग वाला स्टैंड, और बाईपोड होता है, बाई माने दो, दो टांग वाला स्टैंड उसका, उस पर रख के इसको चलाते हैं, समझे। The length of point two two inch deluxe rifle forty three inch, पता होगा ये हल्की सी राइफल थी। Effective range of seven point six two M M bolt action is कितनी होती है? सेवन और टू सेवेंटी फाइव मीटर्स होती है। चिंदे का साइज अभी बताया ऊपर, याद करो, four into two inch. Muzzle velocity of S L R देखो यहाँ सही लिखा है, दो हज़ार सात सौ फीट पर सेकेंड, ठीक है। The basic weapon used by N C C cadets in firing point two two bore rifle. इससे क्या होता है, ये ज़्यादा झटका नहीं देती तो हमारे शोल्डर नहीं टूटता, इसलिए स्टार्टिंग में हम ही इसी से करवाते हैं। डायरेक्ट एस एल आर वगैरह पकड़ा देंगे तो फ्रैक्चर हो जाएगा शोल्डर वगैरह में, ठीक है, तो प्रैक्टिस इसे करवाते हैं। All right, the effective range of point two two rifle is पच्चीस यार्ड होती है इसकी effective range. Next question, write any ten common parts of all weapons, बहुत इंपॉर्टेंट करवाया हुआ है ये भी, ठीक है। Butt, butt plate, butt screw, trigger, trigger guard, barrel, muzzle velocity, sling carrier, fore sight, upper sight, rear sling carrier, upper sling carrier, sling, ठीक है, मैगजीन, सेफ्टी कैच, जो भी है बहुत सारे लिखवाए थे, आराम से याद कर लेना इनको, जो आपको दस पसंद आए, दस पंद्रह याद कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, what are the basic essentials for good shooting. अच्छी शूटिंग के लिए क्या होते हैं? दो तीन चीज़ें जो होती हैं। गुड होल्ड, गुड होल्डिंग, आपको राइफल बढ़िया से पकड़नी आती हो पोजीशंस में। एमिंग, जैसे बताया लाइन ऑफ साइट बढ़िया पड़नी चाहिए आपकी। ट्रिगर ऑपरेशन, मतलब जब आपकी सांस लेके जब ट्रिगर दबाते हैं ना उस समय बिल्कुल सांस रुकी होनी चाहिए, है ना, तब ये चीज़ें। M P I mean point of impact ऊपर समझा दिया, किस जगह पे सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ेगा, वो चीज़ इंसान को हमने गोली मारी थी ना एनिमी को, वही वाला। <laughs> नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, when the rifle will be half cooked, ये कब होता है? देखो कई बार क्या होता है, जैसे राइफल के अंदर आपने वो बुलेट डाल ली एंड उसमें आपने बोल्ट वगैरह में कुछ अच्छे से टाइट बंद नहीं किया, आपने ट्रिगर तो दबाई लेकिन गोली गई नहीं उसमें से निकल के, तो क्या होता है राइफल गर्म हो जाती है बहुत ज़्यादा, तो उसको बोलते हैं हम हाफ कुक्ड, ठीक है। अब देखो next question, what are the, what is the battle effective range of light machine gun. Bipod के साथ अभी भी बताया बाईपोड क्या होता है, 500 यार्ड होती है एंड ट्राईपॉड के साथ 1000 यार्ड्स होती है। क्लियर। नेक्स्ट आ जाओ फिल इन द ब्लैंक्स। मैंने कहा था फिल इन द ब्लैंक्स बहुत पूछते हैं, इसलिए बहुत कीनली डीपली आपको अच्छे से पढ़ना होता है चीज़ों को। One can not be a good citizen, leadership वाली वीडियो याद आया कुछ। One can not be a good citizen of more than dash at a time. एक समय पे आप एक ही कंट्री गुड सिटीजन, सिटीजन हो सकते हो, अगर आप दो के तो इसका मतलब है आप एक किसी एक से गद्दारी कर रहे हो, एक समय पे एक के हो सकते हो। A good citizen is one who know his rights and duties, दोनों से पता होनी चाहिए, वो गुड सिटीजन होगा, ठीक है। Customs help in developing the dash in one service, the spirit to corporate to corps and pride, ठीक है। It is compulsory to salute dash when it is being hostile, hold, hold down and revive and retreat. National flag salute उसी करेंगे हम, किसी और को तो करने भी नहीं वाले। <laughs> When the national anthem is being played all will have to stand in, कैसे खड़ा होना चाहिए नेशनल एंथम बज रहा हो, अटेंशन पोजीशन में, ठीक है। Dash are the symbol of dash of regiment, colours, colours are the symbol of spirit of the regiment. Basically ये कलर्स होता क्या है, अलग अलग रेजिमेंट्स होते हैं ना, उनके अलग अलग झंडे होते हैं, तो उनके अलग अलग फ्लैग तो हम बोलते नहीं, उनको हम कलर्स बोलते हैं, ठीक है। अ, अगला क्वेश्चन देखो, it's a matter of dash, कौन सा क्वेश्चन है, eighth one, all right. It's a matter of dash that regiment would not let their colours falls. उसके मतलब प्राइड का, spirit का उसका वो होता है किसी भी रेजिमेंट का कि अपने वो कलर्स भाई झंडा तो अब गिरने नहीं देंगे, उस जीत के लाएँगे, ठीक है। अगला देखो, all infantry requirement regiments with the exception of dash carry colours. इससे पहले वाला दोबारा देख लो एक बारी। It is a matter of honour, spirit, honour है ना, सेल्फ रिस्पेक्ट, इसमें कुछ भी करेक्ट हो सकता है। मतलब आप लिखोगे ना ऑनर की जगह हमने सेल्फ रिस्पेक्ट लिख दिया या प्राइड लिख दिया तो वो भी आपके करेक्ट होंगे, इसी के सिनोनिम्स वर्ड्स हैं, ठीक है। All infantry regiments with the exception of dash carry colours, exception of rifle, वो अपने कलर्स कैरी करते हैं। The colour are awarded to the regiment by the president of India, president of India के द्वारा ये कलर्स दिए जाते हैं हर रेजिमेंट को। क्लियर। नेक्स्ट देखो, What is the assistance required during flood और साइक्लोन, क्या क्या चीज़ें जो जरूरी पड़ती हैं अगर सपोज करो फ्लड और साइक्लोन आ गया, ठीक है। पहले तो सबसे पहले फ्लड और साइक्लोन की वार्निंग, ठीक है, इवैक्यूएशन है, रेस्क्यू, जो फंस गए उन्हें बाहर निकालो, सैनिटेशन, ठीक है, कारकेस डिस्पोजल, मतलब कारकेस होता है dead bodies disposal, shelter management, जो बच्चे हैं भाई उनको अच्छी जगह पे पहुंचाओ, first aid and medical relief, patrolling and liaison, clear. What is the effective methods to contact NCC cadets to be available for any assistant during calamities. Suppose करो कहीं पे क्लाइमेटी कोई आ गई और हम, uh, किसी उस जगह पे NCC कैडेट बुलाने हैं तो किस किस तरीके से बुलवाए जा सकते हैं। रेडियो टेलीविजन पे बोल दो भाई यहाँ जरूरत है कैडेट्स आ जाओ, पहुँच जाएंगे जी, ठीक है। Contact with their telephone numbers, phone करके बुला लो, simple. Jeep and loud speaker हो जाए, बाय वर्ड ऑफ माउथ। समझ आ रही है बातें? ये तो बुलाने का तरीका कोई भी लिख लेगा इसको, तो बिना पढ़े भी लिख सकते हैं आप। How NCC cadets can help the the local authorities during war और इमरजेंसी। पूछ रहे हैं जब जंग छिड़ गई सपोज करो, या वॉर सिचुएशन या इमरजेंसी में, तो NCC कैडेट कैसे हेल्प कर सकते हैं, ठीक है। देखो अपने आसपास के पीपल का मोरल बूस्ट करके सबसे इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि बहुत कॉन्फिडेंट होते हैं कैडेट्स, तो अपने आसपास की मोरल उन्हें बूस्ट करनी चाहिए। जो आसपास र्यूमर्स, र्यूमर्स होती है अफवाह, है ना, पर्टिकुलर वॉर छोटा सा रखा, किसी ने बड़ा चढ़ा के बता दिया, बहुत सारा न्यूज़ टीवी चैनल यही काम करते हैं, उन्हें कुछ और काम ही नहीं है। तो र्यूमर्स को जो फैल रहे हैं, आपको एक्चुअल जो फैक्ट वाली नॉलेज है ना वो बतानी है लोगों को, ताकि वो डरे नहीं, ठीक है। मेडिकल असिस्टेंस वगैरह पहुंचा सकते हैं आप, सप्लाई ऑफ राशन वगैरह या कम्युनिकेशन ऑफ सिग्नल वगैरह का काम जो होता है वो NCC कैडेट्स को दिया जा सकता है आराम से। ऑलराइट, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो यहाँ पे, give types of services which cadet can provide to maintain, maintain essential services. Which types of services which cadets can provide to maintain essential services. किस तरीके की सर्विस अगर मतलब कैडेट को प्रोवाइड करवाई जाए तो उसको बिल्कुल बढ़िया से निभा सकते हैं, ऐसा पूछना चाह रहे हैं कुछ आपसे, ठीक है। तो जैसा ट्रैफिक कंट्रोल की सिचुएशन हो गई है ना, ऑपरेशन ऑफ टेलीफोन एक्सचेंज का हो गया, to give first aid and help the hospital staff, ये काम हो सकता है आराम से। मेंटेन वेरियस रिकॉर्ड्स, ये वाले उसमें बहुत माहिर होते हैं, ठीक है। Cadets belonging to ITI can provide skill help to others. बना बना के लिख सकते हैं आप इसके जो दिमाग में आ रहा हो ना, किस तरीके से हेल्प आप दे सकते हैं। ऑल राइट, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे हम 50 क्वेश्चन इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे एंड बाकी बचे हुए क्वेश्चन नेक्स्ट पार्ट इसका लेके आऊँगा, उसमें कंप्लीट करेंगे। फटाफट से देखो, how does NCC cadets help local authority, वही ऊपर वाला सेम क्वेश्चन कि अगर कोई कैलेमिटी आ गई तो उसमें कैसे आप हेल्प करोगे, फर्स्ट एड में, कैजुअलिटी का एवैक्यूएशन में, फूड और शेल्टर डिस्ट्रीब्यूशन में, ठीक है, अ, उनकी फर्स्ट एड वगैरह करने में हेल्प कर देंगे, कम्युनिकेशन में, maintenance of various data, arrangement of shelters. All right, next question देखो, how does H I V और एड्स स्प्रेड, कैसे होता है? सेक्सुअल ट्रांसमिशन से, ठीक है, blood transfusion, blood transfusion in the sense किसी इन्फेक्टेड पर्सन का ब्लड दूसरे में चला गया तब हो जाएगा। Sharing needles and syringes of Intravenous drugs use, infected needle अगर यूज़ हो जाएगी तो mother to child during pregnancy और breast feeding. All right, define a citizen. एक सिटीजन वो इंसान होता है जो पर्टिकुलर उस कंट्री के कॉन्स्टिट्यूशन के राइट्स इंजॉय कर सकता है और वहाँ की ड्यूटीज़ परफॉर्म करता है। लीडरशिप वाली वीडियो में बताया था। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, what are the main reasons for not practising family planning in India. Family planning India में लोग फॉलो नहीं करते, रीज़न पूछ रहा है भाई क्यों नहीं करते ये बताओ। हम्म, main, mainly due to old custom and belief, पुराने विचारों की वजह से। जैसे कैसे विचार, childrens are gift of God, भगवान का गिफ्ट है, चिल्ड्रन तो होने क्यों रोके। <laughs> The number of children are determined by God, है ना। The every Hindu must have a son, बेटे के चक्कर में तीन चार बेटियाँ पैदा हो जाती हैं, इस वजह से भी। चिल्ड्रन आर वेल्थ, बच्चे हमारा धन है, ये वाली जो विचारधारा है इनकी वजह से फैमिली प्लानिंग को प्रैक्टिस करने में प्रॉब्लम आती है इंडिया के, ठीक है। Next question, family welfare refer to. Family welfare से आप क्या समझते हैं ये पूछ रहा है। To avoid unwanted birth, exactly छोटा परिवार सुखी परिवार। To, to bring about wanted births, हाँ कि बेसिकली ये नहीं कि इसमें कहने चाह रहे थ्री इयर्स का गैप वगैरह आपको रखना चाहिए किड के बीच में, ये बोल रहे हैं simply. To regulate interval between pregnancies, वही पॉइंट आ गया। To control time at which birth occur, to determine the number of children in the family. Family planning या फैमिली वेलफेयर यही होता है। अगला देखो, what is the modern concept of family welfare. Modern concept पूछ रहे हैं फैमिली वेलफेयर का। Proper spacing and limitation of birth, ठीक है। एजुकेशन ऑफ पेरेंटहुड होनी चाहिए, बिल्कुल एजुकेशन ऑफ पेरेंटहुड ये मतलब लेनी चाहिए आपको। Screening and disease of the reproduction, parental counselling होनी चाहिए, मैरिज काउंसलिंग, प्रेगनेंसी टेस्ट, है ना, सर्विस ऑफ एडॉप्शन या सर्विस ऑफ अनमैरिड मदर, ये सारी मतलब मॉडर्न प्रैक्टिस है जो और फैमिली वेलफेयर को और स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए प्रैक्टिस की जा रही हैं। पढ़ लेना एक बार इन्हें आराम से पॉज करके वीडियो एंड कहीं पर नोट डाउन कर लेना, याद कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, how to use proper personal hygiene, how to ensure personal hygiene के लिए क्या क्या चीज़ें इंश्योर करनी चाहिए आपको। Six to seven to eight hour sleep, आठ घंटे की नींद, ठीक है। Regular bathing, eating and drinking, care and cleanliness of skin, hair, teeth, है ना, healthy food and proper rest, exercise daily करनी चाहिए। ये तो अपने आप बना के भी लिख सकते हैं आप, कॉमन सेंस के भी क्वेश्चन है कुछ तो, लेकिन कुछ बिल्कुल फैक्चुअल होते हैं ना, जैसे वेपन का पूछ लिया तो हम उसमें अपने आप नहीं लिख पाएंगे, तो एग्जैक्ट हमें कैलकुलेशन लिखनी पड़ेगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, थोड़े से क्वेश्चन और देख लेते हैं फटाफट से। Is there is any risk of H I V during blood donation? जी नहीं, बिल्कुल नहीं होता। ब्लड डोनेशन के अंदर पूछ रहे हैं कि ऐसा रिस्क तो नहीं कि आपका एच आई वी एड्स हो जाएगा, नहीं नहीं, ऐसा नहीं होता है। ब्लड डोनेशन में क्या होता है, जो सीरिंज वगैरह होते हैं ना, बिल्कुल सेपरेट अलग अलग यूज़ किए जाते हैं, तो इसका कोई खतरा नहीं है। नेक्स्ट देखो, how does NCC cadet establish Report of getting participation of people in welfare work, कि आप कैसे दूसरे लोगों को प्रोत्साहित करोगे कि वो भी वेलफेयर के काम में आगे आएँ, ठीक है। NCC unit should identify a village preferably within the environment, अपने आसपास के गाँवों में आप सुधार कर सकते हैं, ठीक है। The unit to study problems of people and motivate them to solve, उनकी प्रॉब्लम स्टडी करो और उनको मोटिवेट करो कि भैया सॉल्व करो इस परेशानी को अगर है तो। कि जैसे सपोज करो फॉर एग्जांपल कहीं पे बाहर कचड़े का वो ढेर लगा हुआ है तो गाली देते रहेंगे पूरे दिन बैठ के कि गवर्नमेंट साफ नहीं करती। आपको मोटिवेट करना चाहिए खुद उनके साथ हेल्प करके कि just clean it by yourself, ठीक है। People must be convinced about the benefit of work, आपको उनको समझाना चाहिए कि उसके फ़ायदे क्या क्या हैं। यही बोल रहा है कि अगर ऐसा करेंगे तो उसके बेनिफिट क्या क्या होंगे आपको खुद को ही या सभी लोगों को। हम्म, नेक्स्ट देखो, what are the various method of purification of water. Water को कैसे प्योरीफाई कर सकते हैं? Simple boiling and distillation, pinking, filtration, precipitation and sterilization. Define the term health. Health का मतलब क्या होता है? स्वास्थ्य। स्वास्थ्य का मतलब देखो क्या होता है, आप फिजिकली, मेंटली और इमोशनली बिल्कुल फिट एंड फोर है। एब्सेंस ऑफ डिजीज खाली हेल्थ नहीं होता, आप फिजिकली, मेंटली, सोशली बिल्कुल वेल बीइंग है, बिल्कुल फिट फोर है, मस्त एकदम, तो उसको बोलेंगे you are a healthy person. Clear. Next question देखो, what are the sources of water, how it is purified. Purified ऊपर बता दिया। सोर्सेज ऑफ वाटर अपने क्या क्या है, rain water, surface water, underground water, ठीक है। Next question, what are the two important aspects of health of a individual. दो एस्पेक्ट क्या है, हाइजीन एंड सैनिटेशन। हाइजीन होता है खुद की सफाई, बॉडी की क्लीनलीनेस, एंड सैनिटेशन अपने आसपास के इन्वायरमेंट को क्लीन रखना, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम एक यहाँ पे, बाकी के लिए नेक्स्ट पार्ट बनाऊंगा। What are the arrangements required to maintain sanitation in camp. देखो बहुत जनरल क्वेश्चन पूछा है इन्होंने कि अपने कैंप के अंदर सैनिटेशन को कैसे मेंटेन करेंगे, ठीक है। सफिशिएंट वाटर अवेलेबल होना चाहिए वहाँ पे, फूड बिल्कुल क्लीन है ना मिलना चाहिए आपको, गार्बेज इधर उधर नहीं फेंकना बिल्कुल नहीं है ना, अपने एरिया जो कैंप का एरिया है उसको बिल्कुल क्लीन रखना है ना, लैट्रिन और वॉशरूम्स वगैरह वो उनको बिल्कुल क्लीन करके रखना कैंप के अंदर। इस तरीके से आप वहाँ सैनिटेशन मेंटेन कर सकते हैं। सैनिटेशन मैंने बताया ना बाहर वाली चीज़, अगर आप बोलेंगे इंडिविजुअल पूछ लिया तो अपने आप जैसा अभी ऊपर बताया था ब्रश, बाथिंग, स्लीपिंग, ये सब ये वाले सारे काम ये पर्सनल वाले होते हैं, ठीक है। देखो आज की इसमें से ना बहुत सारे क्वेश्चन सेम टू सेम टपक जाएंगे, रिपीट होंगे आपके पेपर के अंदर, एज it is लिखे हुए मिल जाएंगे यहीं से। और इसका नेक्स्ट पार्ट लेके आऊँगा बहुत जल्दी, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।